Guys, welcome to Conceptual Academy. So guys, आज की वीडियो में कुछ नया सीखते हैं। सो बगैर टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट करते हैं। So guys, let's start the video.
So dear friend, आज की वीडियो में हम Column की डिज़ाइन के बारे में पढ़ेंगे कि Column को कैसे डिज़ाइन करते हैं। तो सबसे पहले आ, हमें कुछ रूल्स और कुछ स्टेप फॉलो करना पड़ते हैं Column को डिज़ाइन करने के लिए। आ, अगर हमें वो पता हो तो हम इजीली Column को डिज़ाइन कर सकते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमें ये पता होना चाहिए कि Column बेसिकली है क्या। So column is a vertical member which use to support axial compressive load. Column हमारे पास एक वर्टिकल मेंबर है जो एक्सियल कंप्रेसिव लोड को सपोर्ट करता है। ओके, सेकंड स्टेप में हम Short column, एक Short column होता है और दूसरा Long column. तो Short column और Long column में डिफरेंस क्या है? Short column जो है वो है जिसकी स्लेंडर रेशो लेस देन ट्वेल्व हो उसे हम Short column कहते हैं। Short column जो है वो उसके फेलोर जो है वो क्रशिंग में होती है और Long column जो है उसकी स्लेंडर रेशो जो है वो ट्वेल्व से ग्रेटर होती हैं। जब स्लेंडर रेशो ट्वेल्व से ज़्यादा हो तो हम उसे Long column कहते हैं। Long column जो है वो बकलिंग के थ्रू फेल होता है। तो अभी हमने पढ़ा कि स्लेंडर रेशो जिसकी ट्वेल्व से कम हो उसे हम Short column कहते हैं और जिसकी स्लेंडर रेशो ट्वेल्व से ज़्यादा हो उसे हम Long column कहते हैं। लेकिन स्लेंडर रेशो है क्या? स्लेंडर रेशो के जो फार्मूला है हमारे पास वो है slender ratio is equal to effective length divide by least radius of gyration. अभी सवाल बनता है कि इफेक्टिव लेंथ क्या है। इफेक्टिव लेंथ Column की वो लेंथ है जिस पे Column का पूरा लोड असर करता हूँ, यानी इफेक्ट करता हूँ। अच्छा, और लेस radius ऑफ जायरेशन जो है, लेस radius ऑफ जायरेशन जो है उसका फार्मूला है R minimum under root I divide by A. I moment of inertia, A is equal to area.
सो फाइव स्टेप जो है वो है एल्गर क्रिटिकल लोड्स। जब हम क्रिटिकल लोड फाइंड करते हैं P C R E I divide by L E square, phi square. E जो है मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है, आई जो है वो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है और एल जी एल ई जो है वो इफेक्टिव लेंथ है। अच्छा, अभी एल ई, एल ई जो है वो हमें बीम की कंडीशन पे, जो एंड कंडीशन है ना, उस पे डिपेंड करते हैं। चलो देखते हैं यहाँ पे, ये है बोथ एंड हिंज। जब बीम की दोनों साइड यानी दोनों साइड हिंज हो तो L effective is equal to L. जिस अगर बीम की दोनों साइड हिंज हो तो उसकी इफेक्टिव लेंथ इक्वल होगी उसकी एक्चुअल लेंथ की बराबर। द ये हमारे पास एक कंडीशन है। बी कंडीशन है बोथ एंड फिक्स। अगर बीम की दोनों साइड फिक्स हों तो उसकी एल इफेक्टिव लेंथ जो है हमारे पास वो एल डिवाइड बाय टू, यानी एक्चुअल लेंथ को टू पार्ट्स में मतलब डिवाइड बाय टू कर लेंगे, हाफ, यानी एक्चुअल लेंथ की हाफ। सी कंडीशन क्या है, one end fix other free, यानी वन अगर बीम की एक साइड फिक्स हो और दूसरा फ्री हो तो एल इफेक्टिव जो है हमारे पास वो है एक्चुअल लेंथ की डबल, यानी हम उसकी लेंथ डबल लेंगे, यानी टू एल लेंगे। ये देख रहे हो आप, यानी इसकी लोड जो असर करेगा वो टू एल पे करेगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक। कंडीशन नंबर डी जो है हमारे पास वो है one end fix other hinge. अगर बीम की एक साइड जो है वो हिंज हो और दूसरा जो है वो फिक्स हो तो L effective is equal to L divide by under root two. Okay, तो ये कुछ बेसिक रूल है, इसको हमें याद करना होगा। Guys, if you like this video, please subscribe this channel and press the bell icon for more updates. Thank you.